सब्सक्राइब करें हमारे YouTube चैनल साधना गोल्ड को और पाएँ वीडियो सबसे पहले। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें।
हमारे यहाँ आजकल एक समाज में प्रचलन हो गया है कि बेटे बेटियों का विवाह एक बहुत बड़ी उम्र में जाकर करने लगे। देखिए, हम बाल विवाह के समर्थक नहीं हैं, लेकिन हम वृद्ध विवाह के खिलाफ ज़रूर हैं। आप हमारी बात को शायद समझ सकेंगे। बेटे बेटी की एक आयु निश्चित है कि इस उम्र में विवाह हो जाना चाहिए। उस समय उनकी भावनाएँ जो है इस तरह की होती हैं कि जिससे वो जुड़ेंगे, जीवन पर्यंत जुड़े रहेंगे। लेकिन वही बच्चे जब बहुत दुनियादारी में घूम लिए, देख लिए, समझ लिए, उसके बाद आप उनका विवाह तीस साल में, बत्तीस साल में, पैंतीस साल में विवाह कर रहे हैं लोग। बच्चा पच्चीस साल का, छब्बीस साल का नहीं हो जाए तब तक तो लोग विवाह की चर्चा नहीं छेड़ते। अभी तो बहुत छोटा है, पढ़ रहा है। फिर अट्ठाईस साल, तीस का साल का हो गया तो पत्रिका लेकर आचार्य जी के यहाँ जाएँगे, तीस का हो गया, बेटी नहीं मिल रही। अब कहाँ से मिले जब सभा उसके संबंध का योग था, उस समय संस्कार था, उस समय तो आपने ध्यान नहीं दिया, अब आप वो तीस वर्ष का हो गया तो कुंडली लेकर घूम रहे हैं। सही समय पर बच्चों का विवाह करें। जो हमारे सरकारों ने, कानून ने जो तय की है, उस सीमा में हम विवाह करते हैं। सही समय पर विवाह संस्कार करें। बहुत अधिक विलंब बेटा बेटी के विवाह में न होने दें। जहाँ हमारे बेटे बेटी के विवाह में बहुत अधिक विलंब होता है, उसकी आयु बहुत अधिक हो जाती है। जितनी अधिक आयु में विवाह होंगे, उतने ही संबंधों को टिकने में संदेह होगा। जिस समय बहुत छोटी अवस्था में विवाह होते थे, हम बाल विवाह के बिल्कुल भी समर्थक नहीं हैं। आप विचार करिए, आप बहुत सावधानी से सुनिएगा, प्लीज, अन्यथा ना लें। जब बाल्य अवस्था में विवाह होते थे, उस बेटी का मन, उस बेटे का मन इतना पवित्र होता था, कच्चे घड़े की तरह होता था, वो जिसके प्रति टिकता था, जीवन पर्यंत वो उसका समर्पित होकर के रहता था, उसके प्रति प्रेम होता था। आज बहुत बड़ी आयु में विवाह करने से अब वो बेटे, वो बेटियाँ, उनका मन मस्तिष्क तमाम स्थानों पर यहाँ वहाँ भ्रमित हो गया, भटक गया। कहीं ना कहीं इसके कारण समाज में व्यभिचार फैल रहा है। कहीं ना कहीं ऐसी अवस्थाओं के कारण समाज में तमाम तरह की विकृतियाँ आ रही हैं। उन सब का परिणाम दोष भी समाज को भोगना पड़ रहा है। इसलिए समय रहते हम अपने बेटों की, बेटियों का विवाह संपन्न कर दें, ताकि उनका दाम्पत्य जीवन सुखी रहे, समृद्ध रहे और वो प्रसन्न रहे। तो बहुत बड़ी आयु में विवाह करना भी तलाक होने का, अलगाव होने का एक बहुत बड़ा कारण है। इस पर भी हम सबको गंभीरता से विचार करना चाहिए कि एक समय सीमा में, एक निश्चित आयु में ही बेटे बेटी का विवाह कर देना चाहिए।